कि उत्रप्रदेश में रासा में विखार की तपिश बढ़ गई है लखनों से लेकर फुरोजाबाद मेरट से लेकर कानपूर पूरी तरीके से हाहकार मचा हुआ है इतना ही नहीं वारल फीबर बड़े बुजर्गों के साथ मासूम बच्चों को भी अपनी चपेट में ले रहा है रहसे मई बुखार यूपी में नब्बे की मोट बारे सो बीमार मरीज बढ़ने से अस्पताल लाचार मौट से हाहकार कुछ तो करो सरकार यह वो माता पिता हैं जिनके मासूम बच्चे अस्पतालों में बुखार से तड़प रही है तेजी से फैली बुखार की इस बीमारी ने कई मासूमों को मौत की नीन सुला दिया है आलम यह है कि अस्पताल के एक एक बैड पर दो दो बच्चों का इलाज किया जा रहा है और माता पिता बुखार से बच्चों को बचाने के लिए दरदर की ठोकने खा रही है वाइरल बुखार के कहर से पंजाब, दिल्ली, यूपी, बिहार, MP में हाहाकार मचा है वहीं यूपी में वाइरल बुखार से अब तक 90 से जादा बच्चों की मौत हो चुकी है 1200 से जादा लोग इस वाइरल की चपेट में है वहीं सिमल बुखार और वाइरल की अक्स्प्रेस यूपी के कौन-कौन से शहरों में आफ़त लेकर दोड़ रही है वाइरल बुखार से मौत, एटा एक, बागपत पांच, शावस्ती एक, मतुरा, चौले, फिरोजाबाद में 55, फरुखाबाद 9 और कानपूर में 5 बच्चों की मौत हो चुकी है जनपदों में टेंगू का जiदा केसस होने का रिपूर्ट प्राफ्त हुआ है हमारे जनपद में अब तक इस केससे रिपूर्ट हुए है लास्ट येर भी यहां कुछ टेंगू केसस का रिपोर्टिंग हुई थी हम लोग उने अभी स्वास्ता विवाग में पूरी तरह से अलर्ट है और मेडिकल कॉलेज और सीमस पियल शर्मा सीमस महिला चिकित सालेक से देली बात हो रही है जो भी इस तरह की सिंटम्स के साथ आ रहे हैं उनको टेस्ट कराने का समय से टेस्ट रिजल देने का और जिसका सिंटम्स सीवियर है उनका ट्रीक्मन के समन में लगातार उनसे फिड़बग रप की जा रही है वही प्रशासन लोगों से धैर्य रखने की बात कर रहा है लेकिन वो माता पिता क्या करें जिनके बच्चे बुखार से तप रहे हैं वो धैर्य रखे भी तो कैसे कोरोना के खौफ के बीच जहां लोग वाइरल बुखार से दैशत में हैं तो वही रहस्वमई बुखार ने शासन प्रशासन की नीद उड़ा दी है कई लोग इसे डेंगू तो कई लोग इसे मलेरिया बुखार बता रही हैं लेकिन इस बुखार का तोड किसी के पास अभी तक नहीं निकला है वाइरल बुखार के लक्षन, सरदी, खासी, बुखार, गले में दर्द, शरीर में दर्द, सर में दर्द, कफ जमना करोना खौफ के बीच इस वारल फिबर ने पुरी तरीके से दसत मचा दिया है लोग इसे कोई डेंगू कह रहा है तो कोई मरेरिया का नाम दे रहा है तो कोई रहस्मई बिमारी के नाम से इसे पुकार रहा है दसत के बीच लगातार आकड़े बढ़ते जा रहे हैं जिसके बाद से स्वास्त महकमा हैरान और परिशान है कैमरा परसन सौरा पांड़े के साथ हमें देश रवास्तों खबर फास्ट लखनू जबते जाजी के साथ हमें लगा बाद से स्वास्त महकमा है